प्रदीश में बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए श्री मोहन खेडा तीर्थ पर गुरुक्रपा आरुग्यम कोविट केर सेंक्टर का शुभारम किया गया इस कोविट केर सेंक्टर में 300 बैक की व्यवस्था की गई है जहाँ कोरोना संक्रमण मरीजों का इलाच की आ जाएगा देखे ये खास रिपोर्ट प्रदीश में लगतार कॉरोना संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है जिसके कारण कई जगा स्पतालों में बैग तक मिलने में दिक्कत हो रही है इस विकट परिस्थिती में शिरी मोहन खेडा तीर्थ में गुरु क्रिपा आरोग्य कोविट केर सेंक्टर की शुरुआत की गई इस मौके पर दादा गुरुदेव, राजीन रसूरिश्वर महराज सहब की प्रतिमा पर कैबिनेक मंत्री राजवर्दन सिंग दत्य गाउं, कलेक्टर आलोग सिंग ने पुष्प माला अर्पित कर दीप प्रजुलन कर सेंक्टर की शुरुआत की इस दोरान बड़ी संख्या में स्वस्त विभाग और जिला प्रसाशन के अधिकारी भी मौजूद रहे। गुरुदेव के मताबिक इस कोविट केर सेंक्टर पर ट्रस्ट की ओर से रहने और भोजन की व्यवस्था की जा रही है। परत्मान दोर के अंदर यह हमें बहुत अच्छा मेंसित हुआ की प्रसाशन ने मंत्री मोजूद जी के तेंटिसों पर यहां पर कमेसेंटर बनाने के लिए यगे के चैन किया। कैबिनिक मंत्री राजवर्दन सिंग दत्ति गाओं के मताबिक विपदा के समय हमेशा मोहन खेडा आगे आया है। यहां महिला परोश्वे बच्चों के लिए अलग-अलग व्यवस्था की है। जैसे ही आप अधारें के विज़ाद से आते ही उन्होंने मुझे फोन लगाया नात का समय था, फोन लगाते ही उन्होंने चिंता व्यवक्त करी के शेतर में बहुत पहल रही है। इन्होंने बागी भी इन्जेक्शन के बारे में अक्सिजन के लिए जहां भी पैसे के भी कमी पड़े तो नहीं आपको आपके लिए आपका सहयोग से हमें बहुत मदद बलेगी तो आज हम समयापे हैं और पूरी वेवस्ता हम लोगों ने देशी है अच्छी वेवस्ता है ब हैं लिए जहां और इछाथे हैं और मेरे खयाल से बहुत रहात मिलेगी हमें लिए जाशी और आने वाले समयापे में मुझे पुरा वश्वास है कि हम सब मिल्की गरुणां से लड़ेंगे और अवश्य Colgate देखा जाए तो मोहन खेडा में बने इस कोविक केर सेंटर से मरीजों को काफी राहत मिलेगी ब्यूरो रिपोर्ट एमपी नियूज बदनावर